इन दिनों gautam adani को लेकर माहौल गरमाया हुआ है। संसद से सड़क तक gautam adani को लेकर विपक्ष सरकार को घेरने में जुटा है। वजह है हिंडनबर्ग की रिपोर्ट में adani group पर लगे गंभीर आरोप। हिंडनबर्ग ने adani group पर शेयरों के भाव को चढ़ाने के आरोप लगाए हैं। इस रिपोर्ट के पब्लिक होने के बाद से ही adani group के शेयरों में जोरदार बिकवाली देखी जा रही है। ये तो थी adani की बात, लेकिन आज हम आपको देश के सबसे पहले वित्तीय स्कैम की कहानी बताने जा रहे हैं। ये स्कैम भी शेयर बाजार से जुड़ा हुआ है। वैसे भारत में घोटाले का इतिहास काफी पुराना है। आजादी के बाद से ही देश में एक के बाद एक घोटाले सामने आते रहे हैं। आजादी के बाद से ही देश में घोटाले नाम का बीज बो दिया गया था। 1948 में ही जीप घोटाला सबके सामने आया था। इसके बाद तो मानो भ्रष्टाचार देश की जड़ों में समा गया और एक के बाद एक घोटाले सामने आने लगे। देश का सबसे पहले वित्तीय घोटाला साल उन्नीस सौ सत्तावन में सामने आया। इस घोटाले का नाम था मुंदड़ा घोटाला। इस घोटाले को मुंदड़ा घोटाला इसलिए दिया गया क्योंकि जिस शख्स ने इस घोटाले को अंजाम दिया था उसका नाम था हरिदास मुंदड़ा। नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZ Tak और मैं हूं श्रेया ठाकुर। हरिदास मुंदड़ा कोलकाता बेस्ड कारोबारी थे। पहले हरिदास बल्ब बेचने का काम करते थे। 1950 के दशक में हरिदास शेयर बाजार में मंदिड़ियों और तेजड़ियों के खेल का एक शातिर खिलाड़ी बनकर उभरा। उसकी पहचान शेयर बाजार के सबसे बड़े सटोरियों के रूप में बन गई। 1956 तक आते आते कई बड़ी कंपनियों में उसकी अच्छी खासी हिस्सेदारी हो गई थी। यहीं से मुंदड़ा घोटाले की शुरुआत होती है। उन्नीस सौ सत्तावन का मुंदड़ा घोटाला उस वक्त का सबसे बड़ा आर्थिक स्कैम था। मुंदड़ा ने उस जमाने में करीब एक करोड़ बीस लाख रुपए की चपत सरकार को लगाई थी। उस वक्त की एक करोड़ छब्बीस लाख रुपए की वैल्यू आज करीब 800 करोड़ से ज्यादा बैठती है। उन्नीस सौ सत्तावन में सोने का भाव नब्बे रुपए प्रति 10 ग्राम था, जो आज बढ़कर पचपन हजार रुपए प्रति तोला के पार पहुंच गई है। मुंदड़ा घोटाले की शुरुआत LIC की स्थापना से शुरू होती है। इसे अच्छे से समझिए। साल 1956 में देशवासियों को बीमा की गारंटी देने के लिए बीमा विधेयक को पारित किया गया। बीमा बेचने के लिए एक सरकारी संस्था की शुरुआत की गई, जिसे LIC यानी लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन के का नाम दिया गया। LIC की शुरुआत होने के बाद ही मुंदड़ा घोटाले की नींव रखी जाती है। चूंकि हरिदास मुंदड़ा उस वक्त के बड़े शेयर बाजार के सटोरिये थे, तो उनके पास कई कंपनियों में अच्छी खासी हिस्सेदारी थी।
हरिदास मुंदड़ा ने अपने शेयरों की हिस्सेदारी रखकर करोड़ों रुपए का कर्ज भी ले रखा था। अपने कर्ज के निपटारे के नाम पर ही हरिदास मुंदड़ा ने LIC को सवा करोड़ रुपए की चपत लगाई। दरअसल हुआ ये कि हरिदास मुंदड़ा ने अपनी छह कंपनियों की शेयर होल्डिंग सरकार को बेचने का प्रस्ताव दिया। इसके पीछे दलील ये दी गई कि अगर वो इन छह कंपनियों के शेयर सीधे बाजार में बेचेंगे तो निवेशकों को तगड़ा नुकसान होगा, कंपनियों के शेयरों का भाव एकदम से नीचे आ जाएँगे। हरिदास मुंदड़ा का सरकार को चपत लगाने का ये आइडिया कमाल भी कर गया। हरिदास मुंदड़ा ने तत्कालीन वित्त सचिव एच एम पटेल को मना लिया कि LIC उनकी छह कंपनियों की होल्डिंग खरीद ले और हुआ भी बिल्कुल ऐसा ही। हरिदास मुंदड़ा ने अपने खरीदे गए छह कंपनियों के शेयर LIC को बेच दिए। इन छह कंपनियों के शेयरों के एवज में LIC ने हरिदास मुंदड़ा को एक करोड़ छब्बीस लाख रुपए का भुगतान कर दिया। ये छह कंपनियाँ छोटी-मोटी कंपनियाँ थी जिनके शेयर हरिदास मुंदड़ा ने LIC को बेचे थे। यहाँ इन्हें पैनी स्टॉक्स भी कहा जा सकता है। उस जमाने में LIC उन कंपनियों में निवेश करती जिनका मैनेजमेंट नामी गिरामी होता या जिनकी बाजार में अच्छी प्रतिष्ठा होती थी। LIC के छह छोटी कंपनियों में निवेश की बात बाजार में गोली की तरह फैली। इसके बाद इन छह कंपनियों के शेयरों की कीमत में तेजी आ गई। इसके पीछे हरिदास मुंदड़ा की चाल थी। उसे पता था कि जब ये खबर फैलेगी कि उसकी कंपनियों में सरकार ने निवेश किया है तो मुनाफे को निश्चित मानकर दूसरे निवेशक भी कंपनियों के शेयर्स खरीदेंगे। इससे उसकी कंपनियों के शेयर्स के बाजार में दाम बढ़ेंगे और फिर वो उन शेयर्स को ऊँचे दाम पर बेचकर और मुनाफा कमा लेगा। हुआ भी बिल्कुल ऐसा ही। बाद में इस घोटाले का खुलासा सांसद Feroze Gandhi ने किया। उस जमाने में देश के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे और Feroze Gandhi नेहरू के जमाई और इंदिरा गांधी के पति थे। Feroze Gandhi ने इस घोटाले को लेकर संसद में सरकार से सवाल भी पूछे थे, वित्त मंत्री से जवाब भी मांगा था, लेकिन शुरुआत में इस मामले को दबाने की कोशिश भी हुई, लेकिन Feroze Gandhi नहीं माने। घोटाले की जाँच के लिए विशेष जाँच आयोग बनाया गया। गोली की स्पीड से मामले की जाँच हुई। 24 दिन में घोटाले पर फैसला आ गया। मुंद्रा को दोषी ठहराया गया और 22 साल की सजा हुई। वित्त सचिव, वित्त मंत्री और LIC के चेयरमैन को इस्तीफा देना पड़ा था। मुंदड़ा घोटाले से साबित होता है कि आजादी के बाद से ही देश में भ्रष्टाचार जड़े जमाए हुए हैं। कैसे कारोबारी और अधिकारी मिलकर जनता के पैसे को चट कर जाते हैं, ये भी इस घोटाले से साबित होता है। आपको हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएँ। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही जो हमारे नए व्यूअर्स हैं वो भी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।